आवासेज चरहें करें। अमार घुल्टामरे धराइदी में, आमी परवत्ती समस्करोने संसदन करार चेस्टा करवो, हमा तूफीक इल्ले बिल्ले, आल इस्लाम, जिन्दाबाद, अस्सलाम अलेकूम वरहमतुल्ला, अमार कमेटी भाईदेर कसे आमार धुबे हाकेरे जोडेर प्लीज अनरोद, आमार अनरोद, आमने समार प्लीज येद दोन्री कोस्त. अनुटा जी आपके टीजा, आपके बाटादोंदी आपके टीज्य कुछा हूं अ अ वच्छा में अ गजिए आपके निए से commission 2 एद बाटादॅब प्र्टोंदी आपके लिए। जीएक्टा जीए अ हैक्टा जीए सोना कर दो अजब त अजब यह घजब शुच्ट रहां आयाँ कि अधिक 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 टेट था प्यांद। जया रखी बर्ट आत्र कर दो कने कर दितो हुर थुम हो कि या कर इसली कुछ?", यि जब फ्र।ों कुछ ओरना कहने… रपOoh शुम का दुम हुआ है… यहुआ है यह लगे लगे उन्यों watch स हुआ, लगे आल सुं़क हुर हुर मुआते औरी के उ Whats名 हुआ हू气, लुड़स, टुझारारारा săराले डिले, आसका जाले पको, वेरिमोन के जाले da युभ है, प्रोबस, याभरा जिले फ מש subjects्स, वेशाओक झाले अजारा! रिम्स है एक कि लुड़स, यादक जाले ond? उवे, ने हम धर से चने ख्सोंलाARा है? कि विए दान इश्लाम आम्रा शकोली धद्धो शोकार गोशी इन्शाल्लाव लाजीज जिनार अफेक्का आम्रा अतक्फन प्रजुन्त गोशी आची अपनारा शुदु एक्टु जे जिखाने भोशी आचें शिखाने ठाकू नाल मोरा अउठार पुर जुदि आपनारा हल्ला चेला कोर बेंकार ले मोरा अपथार आप देना इन्शाल्लाव लाजीज एतो दिन दोरे हमरा अफेक्का इपुरे चिलां जे मौलाना मुनुरु इसलाम साथ जिनी दे अपना दर शामने बता रखची लें कि इनके तक्रीब में दिर्या की रवानी देखी बुन्चा बुन के गरंगे जवानी देखी जवाने रुमत और इन्ही अपना दर शामने आलोचों न रखचें एको रामा दर विक्खात आली के दिन जनाब हजरत मौलाना जर्जीस अंशारी इतावा यूपी से जो तश्र इनके आलाओ अजीज आफद्राइट के सामने कुछी देर में पेश इनोवाले हैं आफद्राइट इस मजलिश का अच्छी तरीके से अदब के साथ हम आओ आप बैठे इन्शालाओ अजीज मौलोना बहुत बहतरीन अंदास से आफद्राइट के सामने बयान करेंगे इंश इंशाल्लावल अजीज उनके बयान से हमारे दिलों मनोवर और मुझन्ना होगा इंशाल्लावल अगामी कल बात दिये शामने शोनी बार अमा तेर बजनात्पूर मदराशर जल्शा ते इंशाल्ला महाना जोंदिश्या वो कुस्कित ठाक बेड आपना तेर शोकल के आपनात्पूर अबस्टीफ होगे अमादेर समनी शोनी बार इंशाल्लावल अजीज महाना चे बायाना जोचे आमारा दोद्टो शोगार बशी इंशाल्लावल अजीज कीजो कुनेर मद्दे महाना अपस्ती ठाक चे कुछ ऐसी बेखोदी है कि तेरे इनतिजार में कुछ ऐसी बेखोदी है कुछ ऐसी बेखोदी है मैं हजजुरत को बहुती अदब औ हतराम के साथ दावत सुखन देने जा रहा हूँ इस शेर के साथ कि चलाओ तीर जो बहतर तेरे कमान में है, किसी की आँख में जादू तेरी जुबान में है, मेरी मुराद जनाव अब्दस, अन्लमा व मौलना, जर्जीस, अन्शारी, चतुर्वधी, इटावा, जो यूपी से तश्रीफ लाए है, हजरत को बहुत अदव इहतराम के साथ, द आदिन को, अपने नोरानी, मुजल्वधी, अमारे दिलों को नोरावर और मुजल्वधी करके जाए, मेरी मुराद जनाव हजरत, अन्लमा व मौलना, जर्जीस, अन्शारी, चतुर्वधी, इटावा, यूपी कर दो, मेरी में पहज है, एको नोराव श motherfucker, अखाव पहाई है, चतुर्वधी जनावाइ़ कर दो हाइने हिए, अमार थारी उनावधी, इटाव कर दो दो है जनावधी, आको जना है, आज झा इक रो, खॉ inte, कर दो हो अाय है , आर में आनTO Jest झाल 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 उलो में व्यातुर्यातु व्यातु झाल झाल मुक्राजए भलू झालपातु चाल झालतु लूटू हाधू जा नाया, हाधु कर दूटो झाल दूटा तू झाल झाल पाद necessरें साथ मों कासे दो तर राक्त था अ मैं जलातु है भ महान को साथ, झालत की जलत की जलत का इसका है जो जो एचिए ओडिए झाओए जो जोगिया जो जो भी हुआ जो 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 ञीए जो जो तोरा मुदल्हे जो जो मिन सीयात्य अमालिना मन यहदि इल्हु वला मुझन ला हुआ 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 है मन युआ हुआ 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 वार्द मुहर्द का बिर स्लेवातिक. ौरिष अई टृ आतृ और शोलत है वार्द tyres उन्हीं नाही कितामों. वे लड़िया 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 लड जलाला हुआ कुल लाला लाला किल नार आओज बल्ही मिन श्शेटान रर्जीम बिस्म लाह रुछ्माद रुछ्माद रुछ्म वाद रुछ्माद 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 रुछ्मा ये कुलून रबना सिर्फ अन्ना अजाब जहन्न, इन्ना अजाब हा कान घरामा, इन्ना साएक मुस्तकर्न वमुकामा। अब बिश्रह ले सदरी, वयस्र ले अम्री, वहलु अग्दतं मिल लिसानी अक्तहू कोली, रब जबनी इल्मा, अल्लाहुमा रब्ध जदुनी इल्मा, इस टेज़ पर बैठे हैं। मुख्जज परमाई करम और इस इलागे के नहाएती मुख्जज अखबाब। मुख्जज परदानशीन इसलामी फातीन मौर पहुमा, रात के ग्यारा बज़े तक आपने कई लोगों को सुना, और मुख्जज से कबल मौलाना मौनीर सहाब से भी आपने अच्छी गुफ्जज़ू समात करमाई है। मुझे मालूम है, और आपके इस इलाखे में थोड़ी सी एक बाउंडेशन है मेरे साथ, पावंदी है, और वो पावंदी क्यों लगाई गई है, उसकी भी वज़ा है। मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोगों के मना करने के बावजूद में कुछ ऐसी बातें बोलूं कि मेरे जाने के बाद आप लोगों को तकलीफ हो, मुझे मालूम है कि मुझे क्या बोलना है। इसलिए मैंने बहुत ही सोच और समझ कर इन आयात को आपके साथ ने इतलाव किया। और पहले से अपने जहन बना लिए अपने माइंड को अपने दिमाग को थोड़ा सा मेरी तरफ लाइए। और मैं आज के इस तोगराम में जो बताना चाहता हूँ, वो है अल्ला के नेक और सच्चे बन्दों की पहचाए। अल्ला का सच्चा बन्दा कौन है? एक बात याद रखिएगा, अल्ला के बन्दे सब हैं, यहां तक की एक हिंदू भी अल्ला का बन्दा है, एक इसाई भी अल्ला का बन्दा है, एक यहूदी भी अल्ला का बन्दा है, हम और आप भी अल्ला के बन्दे हैं, अल्ला के बंदे से किसी का इंकार नहीं किया जा सकता है और नहीं आप किसी को अलग कर सकते हैं कि तुम अल्ला के बंदे नहीं है मुझे ये बताना है कि अल्ला का सच्चा बंदा कौन है अल्ला का खालिस और नेग बंदा कौन है जो आयते मैंने पढ़ी हैं इन आयतों के अंदर अल्लाह के बंदों की जो पहचान बताई गई है क्या वो हमारे और आपके अंदर है बस अपने गरीबानों के बटन खोलिए और जहात कर देखिए ये गुन ये सिफ़त हमारे अंदर पाई जाती है या नहीं अगर नहीं पाई जाती है तो हम अल्लाह के बंदे तो हो सकते हैं लेकिन अल्लाह के सच्चे बंदे में अल्लाह के खालिस और मेक बंदे नहीं इसलिए कोशिश कीजिए कि ये जो सिफ़ते अल्लाह तालाह ने बताई हैं गुल बताए हैं, वो हम अपने अंपे पैदा करें तो गुल क्या है? वो सिफ़ते क्या है? वो सुनीए वाइबादु रह्मानि ल्वीन यंशूना अला अर्ब होना वाइजा खातबहुम ल्जाहिलून कालू सलामा सुनीए अब ये उठना बैडना बन कर दीजिए भाई, जिसको जाना हो अभी चला जाए है मैं जानता हूँ कि मैं भाई हिंदी उर्दू बोले वाला हूँ आप लोगों के सर की उपर से निखले दिने लिगा कोशिश कीजिए, हिंदी फिल्में देखते हो, सीरियन देखते हो, आप तो समझ में आता ही होगा आप तो अल्ला के नेक और सच्चे बंदों की पहचान क्या है, मुस्मी वाइबादु रह्मानि ल्दीन यंशूना अला लार्देहुना वाइजा खातबहुमुल जाहिलूना कालू सलामा इस आयत में दो चीज़ें बता दी हैं, रह्मान के बंदे वो हैं, अल्ला के सच्चे बंदे वो हैं, जब जमीन की उपर चलते हैं, जब धर्ती की उपर चलते हैं, हाउनन तो अकड़ कर नहीं चलते हैं, तकब्र के साथ नहीं चलते हैं, आजजी के साथ चलते हैं, इंकिसारी के साथ चलते हैं, उनकी चाल में, उनके चलने में तकब्र नहीं होता हैं, कभी-कभी आप देखते होंगे कुछ लोगों की चाल ऐसी होती है कि चाल ही बता देती है कि या आदमी किदना ध्मंडी है अल्ला हुने अपने बंदों की पहचान ये बताई मेरे नेग बंदे वो है पहली सिफर पहला गुन कि जब जमीन की ऊपर चलते हैं तो आजिसी के साथ सकूनत के साथ नर्मी के साथ उनकी चाल्ड तकपुर घमंड गुरूर नहीं होता प्राउट नहीं होता और क्यों प्राउट होगा एक इंसान क्यों घमंड करेगा हो वजे क्या है अल्ला ने थोड़ी सी दौलत दे दी तो तुम घमंड करोगे अल्ला ने तुम्हारा मकाम थोड़ा सा अच्छा बना दिया तो तुम्हें प्राउट आ जाएगा जिसके दिल में थोड़ी सी किबर आ जाए तकब्बर आ जाए गुरूर आ जाए कि मैं कुछ हूँ इस गाओं के अंदर लोगों ने मुझे सरपंच बना दिया मुखिया बना दिया एमेले बना दिया एमपी बना दिया कोई हुची पोस्ट में मिल गई सबके मकान तच्छे हैं मेरा मकान पका है मैं कुछ हूँ थोड़ा सा तकब्बर जबाब के अंदर आ जाए तो अपने वजूद पर गवर कर जाए अपने वजूद पर गवर कर जाए अल्ला ने मिसाल दिया हर इंसान को सोचना चाहिए कि वो किस चीज से पैदा हुआ है तेरी पैदाइश किस चीज से हुई है कितना बड़ा आदमी बन जाए मौला ना जर्जी साथ इस देश के प्रधाने मंत्री बन जाए मोदी की जगे पर हम ही बैड़ जाए अब घमंड आ गया मैं इस देश का प्रधाने मंत्री हो लेकिन सोचो चर्जी साथ आप पैदा किस चीज से हुए सारी अकड निकल जाए हाई गाओं के सरपंच है गाओं के चोधरी है सर्मायादार है पैसे वाले है डौलत वाले है मुफिया है मेले है इंपी चीफ मिनिश्टर प्राइम मिनिश्टर जब तेरे अंदर ये तकप्पुरा जाए कि मैं इस जमीन पर कुछ हो जाए तो तू अपने वजूत पर घौर कर कि तू पैदा किस चीश से हुआ है अगर नौम लेने में तुझे श्रम आ रही है तो मैं बताता हो कि तू किस चीश से प्यदा हुआ हो तु उचलते हुए पानी से जंप लगाते हुए पानी से पैदा हुआ है एक गंदे पानी की से पैदाईश हुई तेरी एक हकीर और जलील पानी का कत्रा उससे तु पैदा हुआ है और फिर तु तकब्र करेगा तेरी हैसियत क्या है तकब्र करने की और इससे भी जादा खुल कर सोचो वो पानी का कत्रा जो शरमगाह से निकलता है शरमगाह के अंतर जाता है उसी पानी के कत्रे से तेरा वजूद बनता है तेरी आंखे बनती है तेरा कान बनता है तेरी नाख बनती है तेरा हाथ बनता है तेरा पैर बनता है तेरा धिमाग बनता है तेरे कान बनता है तेरा पेट बनता है तेरी पीड बनती है और पूरा बनने के बाद फिर तू उसी शर्मगा के रास्ते दे बाहर आता है शर्मगा से निकलने वाला पानी शर्मगा में जाने वाला पानी और फिर उसी शर्मगा से तेरी पैदाश होती है फिर तू खरूर करें तगबर करें और घमंड गरे अंदर आ जाए है इंसान ये तेरी शान नहीं है मौलबी जर्जेश भी उसी पानी से पैदा हुआ है और इस देश का प्राइब मिश्टर नरेंदर मोधी भी उसी पानी से पैदा हुआ है फिर जरूर और घमंड नाम की कुंसी चीज हमारे और आखियां दलानी चाहिए मेरे नेक बंड बंड तो हो सकते हैं लेकर नेरे सच्छे और नेक बंड बंड वो है कि जो जमीन पर चलते हैं तो आकल कर नहीं चलते हैं आज़िती के साथ सुकून के साथ जमीन पर नजरे जमा कर नीचे देते हुए वो चंते हैं उनकी चाल पे तकब्र धमन नहीं होता वो सीना तांकर रकड़कर नहीं चालते हैं और तकब्र और गुरूर तो यह अल्ला की शान है बस किसी और की नहीं है कि हम और आप कितने कपड़े पहनते हैं तो बहुत पहनते हैं लेकिन दो कपड़े बताए गये हैं उम्रा या हज करने जाते हैं तो आम तौपर दो ही कपड़े एक उपर और एक नीचे इन दो कपड़ों से इंसान अपना जिसम चिपाता है और इंसान के जिसम की हिपाज़त ये दो कपड़े करते हैं थोड़ी सी है हमारी लेडी आवाज कर रहे हैं तो खौशा है अगर नहीं समझने आ रही हमारी भाई घंबी उर्दू तो आप लोग जाएं कोई जरूरी न तो समझतों जाओंगी क्योंगी मैं एक बात को दो दो कींपीं बार बोल रहा हूं और बहुत आइस्ता आइस्ता बोल रहा हूं आपके समझने आए एक बार नहीं आया है तो बहुत अच्छी चीज़ें हैं हाज सुनिए क्या कहाँ दो कप्लों से इंसान अपने जिसंठी को चिपाता है अल्ला आ ताला ने फरमाया अल्ला ताला ने फ़रमाया मैं भी अपने जिसंठीं को दो कप्लों से चिपाया हूं एhou अल्लाब का जिसम है कैसा है हमें नहीं मालू है अल्लाब का हाथ है कैसा है हमें नहीं मालू है। लेकिन कैसा है हमें नहीं मालूँ अल्ला सुनता है उसके कान भी हैं लेकिन कैसे हैं यह हमें नहीं मालूँ अल्ला देखता है उसकी आँखें में हैं लेकिन कैसी हैं दो हैं कि एक है चार है हमें नहीं मालूँ हमें ये मानना है कान है हमें ये मानना है आँख है हमें ये मानना है हाथ है हमें ये मानना है कि जिस्म है लेकिन कैसा है ये हमें नहीं है नहीं सका मिस्ल यही शायूर उसके मिस्ल उसकी तरह कोई चीज नहीं है हमारे जिसन की तरह उसका जिसन नहीं है हमारे पेड़ की तरह उसका पेड़ नहीं है हमारे पैर की तरह उसका पैर नहीं है हमारे हाथ की तरह उसका हाथ नहीं है हमारे कान की तरह उसके कान नहीं है कैसे है नहीं है लेकिन कैसे है हमें नहीं है अल्ला फर्माता है मेरे दो कपड़े क्या हैं तुम दो कपड़ों से अपना नंगा पंच चिपाते हो अपना बरहना पंच चिपाते हो अपनी बोडी चिपाते हो मेरे पी दो कपड़े हैं, मैं उन को पहन कर अपने बॉडवी अपने जिस्पको चिपाई हुए हूँ, थ्रयाब रहाइन लगा जिस्पका पाहँ बादया हुए कि मेरे भी तो कपड़े उन दो कपड़ों को पहन कर मैं भी अपने जिसिंग को चिपाता हूँ अज्जु इजारी ऑलकिवर्या और इदाई अब आपके हाँ पर भी होई अल इस्थ ये मेरी लूंगी है इस्थ लोग क्या चाहते हैं मेरी इस्थ हो समाज मेरी इस्थ हो कोई आदमी हमें बुरा ना कहें यही तो हरा आदमी की चाहत है अल्ला कहता है इस्थ जताना यह मेरी लूंगी है मैं इसको पहने हुए हूँ वल्किर्या और इदाई और तकब्र जताना यह मेरी चाधर है घमंड जताना यह मेरी चाधर है घमंड करना यह मेरी शान है तकब्र यह मैं कर सकता हूं तुम नहीं बड़ा पन अल्ला ही को तो है अज्ञावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावाव बाद हैं, वो जिसको चाहे इज़त दें, और जिसको चाहे सलीन करदें. तो अल्ला कहता है ये दो कप्ड़े मैं भी पहने हुए हूँ अल्यज्द उजारी वल्किब्रिया उरिदाई इस्सत ये मेरी लुंगी है वल्किब्रिया उरिदाई और तकब्र ये मेरी चागर है लोगों जिस तरी के दिन दो कप्ड़े तुम पहन कर अपने इस्सत को बचाते हो अपने जिसित को लोगों से छिपाते हो मैं भी ये दो कप्ड़े पहने हुए हूँ इस्सत तो नीचे और तकब्र को उपर ये दो कप्ड़े मैं भी पहने हुए हूँ अगर किसी ने इज़त अपने लिए बनाने की कोशिश की और तकब्र जटाने की कोशिश की अगर किसी ने घमंड करने की कोशिश की और किसी ने इज़त को अपने लिए साबित करने की कोशिश की तो गोया कि वो मुझसे मेरी लुंगी झीन रहा है अगर कोई ये कहता है इज अगर किसी ने ये दोनों कपड़ों मैंसे कोई एक मुझसे लेने की कोशिश की को मैं उसको धरदनां गजाबं दूलस वा Pakदाजब्त हुआ जाबं शपागे अद सुने लीजिए और एक ऐसी प्रीस सुनाने जा रहा हो इस हदीश के होते हुए मुझे कुछ कहनेगी जरी मत अगर चियूटी के सर के बराबर चियूटी तु जानते ही है मख्षी के सर के बराबर भी मच्छर के सर के बराबर भी अगर किसी इंसान के अंदर घमंड आ गया तकब्बर आ गया तो अल्ला के नभी क्या फर्माते हैं तो सुन लो बहुत खौर से सुन लो और पैसे वाले और दौलत वाले और अपने आप को सरपंच और साहुकार समझने वाले ये लोग जादा सुनें और हमारी मा बहने भी सुनें थोड़ा सा रंग अल्ला ने गोरा क्या दे लिया दिखाती फिर रही मुझसे जादा खुबसूरत कोई नहीं मैं ब्यूटिफुल हूँ चर्चे करती फिर रही हो करवा रही है और लोगों की वावाही लूपती है सुनो मच्छर के सर के बराबर गाई के दाने के बराबर सरसों के दाने के बराबर अगर किसी के अंदर तकब्र आ गया घमन डा गया सरसों के दाने के बराबर भी मक्छी के सर के बराबर भी अगर तकब्र घमन किसी के दिल में आ गया और वो आदमी इसी हाल में मर गया तो या आदमी कभी भी जन्नत के अंदर दाखिल नहीं होगा कभी जन्नत में नहीं जाएगा जहां मौला ना जर्जीस ती ये सोच लिया कि ने बहुत बड़ा मौलवी बनुए हो उससे बड़ा कोई मौलवी ने